जो वॉल्यूम आया है 2V वो उसको एडियाबेटिकली एक्सपेंशन हुआ है, तो फाइनल प्रेशर क्या होगा। इनिशियली दो कंडीशन है, पहले कंडीशन यहाँ लिख लें, छाप लें, यहाँ देख लो, यहाँ पर पहले कंडीशन लिख लो। चलो इस क्वेश्चन को सॉल्व करो प्यारे बच्चों। monatomic gas है, प्रेशर P है, वॉल्यूम भी है, आइसोथर्मली एक्सपेंशन हुआ जिससे वॉल्यूम 2V बना, और एडियाबेटिकली हुआ जिससे वॉल्यूम 16V बना। फाइनल प्रेशर ऑफ गैस, तो गैस का फाइनल प्रेशर निकालना है। दो कंडीशन है, पहला आइसोथर्मल है, प्रेशर P था, वॉल्यूम भी था, बाद में प्रेशर कितना हुआ P dash, volume कितना हुआ 2V, temperature तो सेम रहेगा। दूसरा एडियाबेटिकली है, जो प्रेशर P dash से P final हो गया, वॉल्यूम 2V से वॉल्यूम 16V हो गया, तो हमें ये वाली चीज है वो निकालनी है, final pressure of this system. चलो आइसोथर्मली लगाते हैं, एडियाबेटिकली लगाते हैं। आइसोथर्मल के लिए PV is equal to nRT is equal to constant होता है। इसका मतलब ये हुआ कि P1 V1 is equal to P2 V2, सारी दुनिया को पता है। तो PV P dash volume 2V, so simple, तो P dash is equal to P by 2, pressure आधा हो गया आइसोथर्मली। चलो बात करते हैं एडियाबेटिकली। गामा दिया हुआ क्या, गामा दिया हुआ 5/3, तो PV is equal to gamma is equal to constant होता है एडियाबेटिक प्रोसेस के लिए। अब दो स्टेट के लिए P1 V1 is equal to P2 V2, P1 ये इनिशियल था, ये यहां से, तो P dash की वैल्यू P by 2, volume कितना था 2V, PV gamma, gamma भी तो कांस्टेंट आएगा, और 2V की पावर 5/3, P2 कहाँ किधर गया भाई, P2 हमें चाहिए फाइनल प्रेशर, और यह आ जाएगा 16V की power 5/3। This is the final calculation. अब ये जो कैलकुलेशन कर लेगा वो सक्सेस हो जाएगा, और जो नहीं कर पाएगा वो माथा पीटेगा एग्जाम से बाहर आके। तो V ने V को, तो P by 2 और ये 2 5/3 is equal to final pressure 16 क्या 2 और 2 की पावर 4 20/3, ऐसे लिख सकता हूँ। प्रेशर फाइनल जब अगर कैलकुलेट करोगे तो 2/5, क्या कर रहा हूँ भाई, P by 2 और 2 यहां से, और ये इधर आएगा और ऊपर जाएगा, तो 5/3 माइनस 20/3, तो 5/3 माइनस 20/3, तो ये आ जाएगा P/2 और 2, और ये आ जाएगा 15/3 माइनस, इसका मतलब ये हुआ कि P 2 और 2 की पावर 5, तो 2 की पावर 5 32 और ये 64। प्रेशर फाइनली जो है वो, इसको कैलकुलेट कर लो, कैलकुलेट कर लोगे ना, ये 64 आ गया। तो pressure finally is equal to P upon 64, this is the final solution. तो अब जो फाइनल सोल्यूशन है प्यारे बच्चों P by 64, this is the C option सही है। जल्दी जल्दी क्वेश्चन करो, वीडियो पॉज।